हेलो एवरिवन माइनेम इस राज और वेलकम तो इको लेर्नर्स आज का हमारा टॉपिक है नेट इंडिरेक्ट अब चैप्र नमबर टू हमने स्टार्ट कर दिया था एंड हमने एप्रॉक्स 50 परसेंट चैप्टर कम्प्लीट कर लिया है तो अभी रिमेनिंग टॉपिक्स हमे कभी जूनिया क्लास्स में पढ़ा होगा कि जो गवर्मेंट टेक्स चार्ज करती है वो दो तरीके से चार्ज करती है एक डारेक्ट टेक्स होता है एंड एक इंडारेक्ट टेक्स होता है तो हमें यह वही वाला इंडारेक्ट टेक्स हमें यहां भी डिसकस करना पड़ेगा Indirect teclass एक朝थे ने殖ार्गों की हैं जो लि सबसुट पसको तब करती है उसके हैं तो सब्सक्राइब्ग को इस फरेक्ष नहीं अधुया है और लिएक स्क्राइप है ऐसाडवर्मेंट का रिफॉम आया था जो सारे तक्ष और गारे leather shoes manufacture कर यह company और उसकी cost 500 rupees government ने बोला कि हम इसमें 10% GST लगाएंगे तो 10% GST लगने के बाद मतलब 50 rupees और GST लग जाएगा और इसकी जो total cost बैठेगी वो बैठेगी 550 rupees तो मतलब 550 rupees में government हमसे 50 rupees किसले ले रही है tax के नाम पर indirect tax के नाम पर तो यह हमारा indirect tax मतलब कुछ भी चीज अगर हम manufacture करते हैं production करते हैं या फिर production करने के बाद sale करते हैं तो government उस पर tax लेती है जैसे for example imagine करो आप Domino's पिजा खाने जारो अपने family के साथ तो वहां पर कभी भी बिल चेक करोगे तो वहां पर नीचे GST लिखा हो तो मतलब जब manufacture हो रहा है पीजा बेस तब भी government को tax मिल रहा है business का मतलब क्या होता है example से वह और भी जादा clear हो जाएगा so now let us see an example एक farmer है जो shop पे जा रहा है organic fertilizer purchase करने अब organic fertilizer की cost है 100 rupees पर kg अब farmer कहता है shopkeeper से भाई साब हमारे लिए थोड़ा महंगा पड़ रहा है आप कुछ कर सकते हैं इसमें price कम तो shopkeeper clearly मना कर देता है बट इतने इसी conversation की बीच में एक government official एक सरकारी आदमी बीच में आ जाता है और farmer से कहता है कि ऐसा चीज है कि आप जो organic fertilizer purchase कर रहे हैं वह कौफी साथ अच्छी बात है because environment के लिए काफी अच्छा है तो एक काम करिए आप अपनी side से बस और 80 rupees पे करिए और government अपनी side से 20 rupees पे कर देगी तो government अपनी side से 20 rupees पे कर रहे है तो मतलब government farmer की help कर रही है ताकि इसकी price reduce हो जाए और shopkeeper को total 100 rupees मिल जाएंगे 80 plus 20 अब subsidies का मतलब जरा समझना ध्यान से अब जो 20 rupees government ने help किये farmers को उसी को हम लोग कहते है economic assistance economic assistance मतलब पैसे के रूप में कुछ help या मतलब money in terms of help in terms of money right तो जो भी government government जैसे हमें LPG पर subsidies मिलती है तो जो LPG का और जो original price that is 1100 अप्रोक्स और subsidize के बाद subsidy provide करने के बाद उसको जो price है वो 700 से 800 के बीच में आ जाता है तो उसी को हम लोग कहते है subsidies अभी जैसे recently मोदी जी की scheme आई थी कि भाई जिसको अपनी subsidies give away करने हो कर सकता है मतलब जिसको नहीं लगता कि इसको help की ज़रूद है government की वो अपनी subsidies give away करते है तो subsidies का मतलब जो भी government help कर रही है and indirect risk का मतलब जो भी government हमसे पैसा ले रही है अब net indirect tax का मतलब क्या हुआ right समझना ध्यान से government ने हमसे 50 rupees collect किये और 20 rupees हमें वापस दे दिये in terms of subsidies the government ने हमसे net में कितना लिया 30 rupees लिया इस 30 rupees को हम लोग कहते है net indirect tax मतलब indirect tax minus subsidies right indirect tax and subsidies की बाद indirect tax की जो definition होगी वोगी it refers to the difference between indirect tax and subsidies मतलब indirect tax जो भी government हमसे टेक्स लिया और subsidies मतलब जो भी government हमने government हमें हमें वापस कर लिया तो दोनों का जो difference होगा उसी को हम लब बोलते है NIT net indirect tax right so next topic है हमारा factor cost and market price जब आप national income की numerical solve करोगे तो आपको निकालना पड़ेगा for example GDP at market price यह GDP at factor cost तो market price of factor cost का मतलब आपको clear होना चाहिए so एक बाद definition check कर लेते हैं factor cost and market price की अब factor cost की definition है it refers to amount paid to factors of production for their contribution in production process and market price की definition है it refers to price at which product is actually sold in the market एक बर example से चेक करते हैं वहां से ज्यादा अच्छे से clear होगा right for example एक factory है factory बना रही लेदर शूज और लेदर शूज बनाने की उनको मिल रहे हैं 500 रुपीज मतलब एक लेदर शूज की cost बैटरी फाइव 500 रुपीज अब imagine करो कि आप लोग market जारोगे purchase करने तो हम factory से तो purchase नहीं करते हैं हम shop से purchase करते हैं तो यह factory से जो भी समान है shop में transport होना जरूरी है तो जब समान factory से shop भी जाएगा तो बीच में हमारे कुछ government official आजाएगी क्योंकि production हुआ तो उनको कुछ tax चाहिए तो for example उन्होंने 50 rupees indirect tax के नाम पे ले लिया और कहीं ना कहीं उन्होंने 20 rupees की subsidies दे दी तो जो भी shop पर यह price पहुंचेगा हमारा that is 530 rupees का तो मतलब shop पर जो भी cost shop को incur करनी पड़ रहे है फिर shop जिस price पर seal करेगा उसको हम बोलेंगे 530 rupees इस example में मालो profit zero है profit को हम लोग zero consider करेंगे ताकि और भी ज्यादे simplify करके हम लोग समझ सके factory cost थी हमारी 500 rupees मतलब जो भी चीज factory को production में cost incur करनी पड़ी उसको हम लोग बोलेंगे 500 rupees यहां पर हमने subsidies को minus किया और indirect tax को plus किया तो जो हमाई shop को cost पड़ी है that is 530 rupees और जो भी shopkeeper इस समान को बेचेगा leather shoes को बेचेगा वो 530 rupees में sell करेगा तो इस 530 rupees को हम बोलेंगे market price मतलब जो भी समान जो भी price पर समान sale होता है market में उसको हम लोग बोलते है market price it refers to price at which product is sold actually sold in the market मतलब 530 rupees का हम लोग product sale करेंगे तो 530 rupees बन जाएगा हमारा market price अब factor cost समझना ध्यान से कोई भी चीज हम लोग purchase करते हैं तो जरूरी नहीं जो हम लोग price shopkeeper को pay कर रहे हैं वह वह वही price क्या कितने factory वालों को मिलता है जैसे for example मैंने market purchase के 20 rupees का तो जिस company ने marker बनाया है जरूरी थोड़ना उनको 20 rupees मिलेंगे उनको तोड़े कम मिलेंगे विकाज उन्होंने कुछ ने कुछ indirect tax भी पे किया हुआ government को राइट तो जो भी पैसा originally factory की owners को मिलता है मतलब factors और production को मिलता है उसको हम लोग बोलते है factor cost और जिस price पे market में sale होता है कोई भी product उसको हम लोग बोलते है market price दोनों के बीच में difference है factor cost गर 500 rupees है और जो हमारे market price है और 530 rupees हो तो बीच में जो चीज आ रहा है एक indirect tax and subsidies है indirect tax minus subsidies आपको पता है क्या होता है हमारा NIT तो अगर 500 में हम लोग NIT plus कर लेंगे तो हमारा बन जाएगा market price मतलब factor cost plus NIT equals to market price एक और आप इस table से आप लोग clear कर सकते हो यहाँ पे आपको जादा अच्छा समझ में आएगा for example यहाँ पे FC factor cost और यहाँ पे हमारा MP market price factor cost से अगर हम लोग MP पर जाएंगे मतलब market price पर जाएंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा plus करना पड़ेगा NIT और अगर market price से वापस factory पहेंगे तो हमें minus करना पड़ेगा NIT right so इस वीडियो का हमारा last topic है net factor income from abroad short में इसे NFIAB कहते हैं एक बार definition चेक कर लिए इसकी it refers to the difference between factor income received from rest of the world and factor income paid to rest of the world right एक बार example से चेक करते हैं अच्छे से clear हो जाएगा see for example India है और USA है India में Mr. X है जो USA की company में काम करते हैं तो अगर USA की company में काम करेंगे तो कुछ ना कुछ उनको salary मिलेगी USA से for example इन्हें hundred dollars USA से payment मिलती है तो जो भी बाहर से पैसा इंडिया में आ रहा है उसे हम बोलते हैं factor income from abroad from abroad मतलब जो बाहर से आ ठीक है और वैसे for example Mr. Y है जो इंडिया में काम करते हैं तो इंडिया से इनको कुछ salary मिलने वाली है जिसको हम बोलेंगे factor income to abroad अगर इंडिया से पैसा बाहर जा रहा है तो उसे हम बोलेंगे factor income to abroad और इंडिया में अगर पैसा आ रहा है तो उसे बोलेंगे factor income from abroad for example हमने इने 50 dollars rupees salary pay की है तो हमने हमें मिला कितना 100 rupees और हमने पे कितना किया 50 rupees तो NFI निकालने का तरीका क्या होता है हमें मिला 100 dollar और हमने पे किया 50 तो net में हमें कितना मिला 50 dollars हमें मिले मतलब net factor income का formula क्या हो गया factor income from abroad मतलब factor income from abroad FIFA minus factor income to abroad FIFA minus FITA कर देंगे तो हमारा NFIA निकल जाएगा राइट कुट कर ठीक है वीडियो में मारकर ऐसा रहेगा देख लिए जलो स्टार्ट करते हैं तो चलिए शुरू करते हम तो गाइस थैंक यू सो मच फर वाचिंग इस वीडियो होफुली वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो आपको पसंद आएगे तो प्लीज लाइक इस वीडियो एंड अपने फ्रेंड्स को शेर करिये और सब्सक्राइब तो मैं चैनल फॉर अपकमिंग वीडियो जोन एक्नॉमिक्स